अगर आप वुडन फिनिशिंग वाली false ceiling लगवाना चाहते हो, वो भी कम दाम में और जिसके ऊपर टर्माइट और पानी ऐसी चीजों का असर ना हो, तो इसके लिए आपके सामने सबसे बेस्ट ऑप्शन आ जाता है जो कि है VOX ceiling. ये जो vox की false ceiling होती है इसके बहुत सारे एडवांटेजेस होते हैं। अगर हम इसका comparison gypsum board false ceiling और पीवीसी false ceiling से करते हैं तो इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये आ जाता है कि vox की जो सीलिंग्स है वो वाटरप्रूफ होती है। जैसा कि आप सब जानते होंगे, अगर जिप्सम बोर्ड false ceiling या फिर पीओपी false ceiling के ऊपर पानी गिर जाता है तो आपकी false ceiling खराब हो सकती है। तो वैसी दिक्कत आपको vox की सीलिंग में नहीं होती। वाटरप्रूफ न होने के कारण जिप्सम बोर्ड false ceiling और पीओपी false ceiling को बाहर के तरफ रेकमेंड नहीं किया जाता। पर vox की जो सीलिंग्स है वहां पर आपको इस चीज की चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है। आप इंडोर और आउटडोर दोनों ही जगह पर इसका इस्तेमाल कर सकते हो। इसी वजह से जब बालकनी जैसे एरिया में इसे लगाया जाता है तो लुक भी अच्छा आता है और आपको पानी की चिंता करने की भी जरूरत नहीं पड़ती है। इन vox की false ceiling का इस्तेमाल आप अपने लिविंग रूम के लिए, बेडरूम के लिए, किचन के लिए, यहां तक कि बाथरूम के लिए भी कर सकते हो। और अगर आप चाहो तो आपके शॉप के लिए या फिर रिटेल स्पेस के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। यहां तक कि हॉस्पिटल, होटल्स ऐसी जगह पर भी vox की सीलिंग्स का इस्तेमाल किया जाता है। और साथ में जो जिम एंड फिटनेस सेंटर्स होते हैं वहां पर भी vox की सीलिंग्स का इस्तेमाल आप कर सकते हो। और जैसा कि आप अगले वीडियो में देख सकते हो, यहां पर मंदिर के अंदर भी इन vox की सीलिंग्स का इस्तेमाल किया गया है जो कि काफी अच्छा दिखाई दे रहा है। अब ये जो vox की false ceiling है इनका अगला एडवांटेज ये आ जाता है कि ये मेंटेनेंस फ्री होती है। अगर एक बार आप इन्हें लगा देते हो तो आपको बार बार उसे कलर करवाने की जरूरत नहीं पड़ती है। और जैसा कि आप अगले वीडियो में देख सकते हो, इसका जो टेक्सचर है वो ओरिजिनल वुडन फिनिश के जैसा दिखाई देता है और कंपनी इसकी दस साल की वारंटी भी देती है। अगर हम vox का comparison regular P V C false ceiling से करते हैं तो उसके कंपैरिजन में vox आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। जब आप इन vox के पैनल को हाथ में लोगे तभी आपको लुक और फील के चलते इन दोनों में फर्क पता चल जाएगा। रेगुलर जो पीवीसी फॉल्स सीलिंग्स होती है उनमें जो टेक्सचर और कलर होता है वो इतना अच्छा और एक्यूरेट नहीं होता है। वहीं पर दूसरे तरफ जब हम vox के पैनल की बात करते हैं तो इनके ऊपर जो कलर है वो भी अच्छा दिखाई देता है। साथ में इन vox के सीलिंग्स के ऊपर जो टेक्सचर बना हुआ होता है वो नेचुरल वुड की फिनिशिंग आपको देता है, जिससे कि आपको एक मैट फिनिश वाला रिच लुक मिलता है। और जो रेगुलर चीप क्वालिटी की पीवीसी पैनल्स होते हैं उनमें आपको किसी भी प्रकार की वारंटी नहीं मिलती है। वहीं पर दूसरे तरफ जो vox के पैनल है उनमें आपको दस साल की वारंटी मिलती है। और अगर हम फ्लेक्सिबिलिटी की बात करते हैं तो vox के जो पैनल है वो अच्छे खासे फ्लेक्सिबल होते हैं, जिसकी वजह से आपको इंस्टॉलेशन में भी कोई दिक्कत नहीं होती है। जो रेगुलर पीवीसी पैनल होते हैं वो इतने अच्छे फ्लेक्सिबल नहीं होते हैं और आगे चल के इनका कलर जो है वो भी जल्दी फेड हो जाता है। वैसी दिक्कत आपको vox की सीलिंग्स में दिखाई नहीं देगी। और अगर हम vox के इंस्टॉलेशन की बात करते हैं तो ये प्रोसेस काफी ज्यादा आसान होता है। vox में आपको interlock system with factory made screw slots मिलते हैं, जिस वजह से जब दो पैनल एक दूसरे के साथ ज्वाइंट किए जाते हैं तो नीचे से आपको कोई भी स्क्रू वाला ज्वाइंट दिखाई नहीं देता है। यहां तक कि आपको दो पैनल के बीच में हेयरलाइन गैप भी दिखाई नहीं देगा। इस इंटरलॉक सिस्टम की वजह से जब दो पैनल को एक दूसरे के साथ ज्वाइंट किया जाता है तो आपको बीच में कोई भी गैप दिखाई नहीं देता, जैसा कि आप अगले वीडियो में भी देख सकते हो।
तो जैसे कि आप इस पहले पैनल को देख सकते हो और इस दूसरे पैनल को जब हम ज्वाइंट करते हैं तो यहाँ पर लॉकिंग जो इंटरलॉक मैकेनिज्म है उसे काम में लिया जाता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर ये इंटरलॉक किया जाता है। लैपिंग होने के बाद बिल्कुल भी आपको ये जो जॉइंट है या फिर ये जो होल्स वगैरह दिखाई दे रहा है ये आपको बिल्कुल भी दिखाई नहीं देंगे। तो देखिए ये वाला पार्ट हमें लेना है और इसे इस तरह से इसके अंदर इंस्टॉल कर देना है। और जैसा कि आप देख सकते हो कि दो पैनल के बीच में आपको बिल्कुल भी जॉइंट दिखाई नहीं दे रहा होगा। और अगर हम इसका comparison regular P O P false ceiling या फिर जिप्सम बोर्ड false ceiling से करते हैं तो जिप्सम बोर्ड false ceiling में आपको जो बोर्ड है उसे नीचे से स्क्रूइंग करना पड़ता है जो कि नीचे से दिखाई देता है। इन स्क्रू को कवर करने के लिए वापस से वहां पर जिप्सम या फिर पीओपी का इस्तेमाल करना पड़ता है। और जहां पर दो बोर्ड का ज्वाइंट होता है वहां पर फाइबर मेश का इस्तेमाल करना पड़ता है। और खास करके जब हम पीओपी false ceiling करते हैं तो आपका फ्लोरिंग जो है वो काफी ज्यादा खराब हो जाता है, बार बार वहां पर आपको क्लीनिंग करना पड़ता है। पर जब हम VOX ceilings की बात करते हैं तो यहाँ पर जो स्क्रू है वो पैनल के पीछे हाइड हो जाते हैं, इसी वजह से नीचे से दिखाई नहीं देते हैं। और यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार के फाइबर मेश का इस्तेमाल करना नहीं पड़ता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये आ जाती है कि जैसा कि आप अगले वीडियो में देख सकते हो यहाँ पर VOX ceiling काफी ज्यादा प्रमाण में की गई है, पर नीचे के तरफ आपको कोई भी क्लीनिंग की दिक्कत दिखाई नहीं दे रही होगी। ये जो VOX ceiling के पैनल होते हैं काफी ज्यादा लाइट वेट होते हैं, इनका वजन डेढ़ किलो तक होता है, जिस वजह से इन्हें हैंडल करना या फिर इंस्टॉलेशन में काफी ज्यादा आसानी होती है और काम भी जो है वो तेजी के साथ कंप्लीट हो पाता है। ये जो VOX की सीलिंग्स है इनके अपने कुछ एडवांटेजेस होते हैं, जैसे कि ये जो VOX के पैनल है ये रीयूजेबल होते हैं, यानी कि आप इन्हें वापस से निकाल के दूसरे सीलिंग में लगा सकते हो। जब हम इस तरह के बड़ी सीलिंग्स की बात करते हैं तो वहां पर मेंटेनेंस के लिए आपको ट्रैप डोर बनवाना पड़ता है। तो इसके लिए बाकी सीलिंग में वुडन या फिर बाकी मटेरियल के ट्रैप डोर का इस्तेमाल किया जाता है, जिस वजह से सीलिंग का लुक बिगड़ जाता है। पर VOX के पैनल की खासियत यह है कि इनकी मदद से ही आप ट्रैप डोर को बना सकते हो, जिस वजह से लुक भी डिस्टर्ब नहीं होता है और ये सीलिंग एक समान दिखाई देती है। अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट सवाल कि ये जो VOX की सीलिंग है इसे लगवाने के लिए हमें कितना खर्चा आ सकता है। तो जनरली ये जो VOX की सीलिंग है इसका कॉस्ट डिपेंड होता है आपके लोकेशन के ऊपर, पर जनरली अगर हम देखें तो दो सौ चालीस रुपए पर स्क्वायर फीट से इसका कॉस्ट जो है वो स्टार्ट हो जाता है, जिसमें आपका मटेरियल और इंस्टॉलेशन दोनों कॉस्ट ऐड किया गया है। जब हम इन VOX ceiling के इंस्टॉलेशन की बात करते हैं तो ये काफी आसान और फास्ट होता है। तो एक बार जब आपकी जी आई फिटिंग कंप्लीट हो जाती है उसके बाद आपको फ्रेम के जो सभी कॉर्नर्स है वहां पर जे ट्रिम को फिक्स करना होता है। और ये जो जे ट्रिम है जहां पर कॉर्नर्स आते हैं वहां पर आपको पैंतालीस डिग्री में कट करनी पड़ती है, जैसा कि आप अगले वीडियो में देख सकते हो कुछ इस तरह से पैंतालीस डिग्री में इस जे ट्रिम को कट किया जाता है। और जब बारी आती है दो पैनल को एक दूसरे के साथ कनेक्ट करने की, तो यहाँ पर काम में आती है टी ट्रिम।
तो दोस्तों जैसा कि हम यहाँ पर इन VOX पैनल को फिक्स करते हुए यानी कि उसका इंस्टॉलेशन प्रोसेस देख रहे हैं, तो पहले हम ये देखेंगे कि पैनल के साथ जो पैनल फिक्स किया जाता है वो किस तरह से किया जाता है। और यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो दोनों तरफ आपको ये जो टी ट्रिम है वो दिखाई दे रही होंगी, यानी कि पैनल के साथ तो पैनल फिक्स होगा, साथ में ये जो टी ट्रिम है इसमें भी ये जो पैनल है वो फिक्स हो जाएगा। तो अब मिस्त्री हमें दिखाएंगे कि वो चीज़ वो किस तरह से करते हैं, तो शुरू कीजिए। तो मिस्त्री आपने क्या किया, ये मतलब ये साइज लिया और उस हिसाब से पैनल नीचे से कट किया और वही पैनल आप ऊपर लगा रहे हो, ठीक है।
हम उसी से। हाँ हाँ हाँ। अभी हमारा लाख फंस गया है।
अच्छा, लॉक फंस गया। अब यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको जॉइंट वगैरह कोई भी दिखाई नहीं देगा, क्योंकि ये जो इंटरलॉक होता है और जो लैपिंग है उसकी वजह से आपको जॉइंट भी दिखाई नहीं देता है। अब इसके बाद मिस्त्री जो है आ, मेरे ख्याल से आप अब स्क्रूइंग करेंगे।
हाँ।
एक बार प्रॉपर तरीके से जो दोनों टाइप के जो ग्रूज है, मतलब ये पैनल पूरा लंबा है तो इस वजह से उन्होंने क्या किया है, मतलब ये साइड के ग्रू और ये ग्रू दोनों मैच किए हैं, उसके बाद जाकर ये लोग अब जो है स्क्रूइंग करेंगे। अब यहाँ पर मिस्त्री स्क्रूइंग कर रहे हैं, तो जैसे कि आप पिछले फुटेज में भी देख सकते हो, ये जो आप यहाँ पर हॉलो पोर्शन देख रहे हो, तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो ये जो पैनल है इनके ऊपर छोटे छोटे कट आपको दिखाई देंगे, तो उसमें से ही ये जो मिस्त्री है वो स्क्रू को इंस्टॉल कर देंगे। तो अब ये फाइनल में ये जो टी ट्रिम है यहाँ पर फिक्स हो गया है और वहां पर जो टी ट्रिम है उसमें भी फिक्स हो गया है, यानी कि तीन जगह पे फिक्स हो गया है ऑलरेडी, इस पैनल के साथ, ये दो टी के साथ और साथ में ये जो है स्क्रू के साथ ये फिक्स हो गया है। तो इस वजह से इसका निकलने का या फिर कुछ आ, मतलब जैसे अपन बोलते हैं स्लोप वगैरह होने का, वैसा कोई भी चांसेस यहाँ पर नहीं है।
तो अगर आप अपने सीलिंग के लिए vox के ऑप्शन की तरफ जाना चाहते हो तो स्क्रीन में नंबर दिए गए हैं, वहां पर आप कॉल कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं उनकी कॉन्टैक्ट डिटेल दे दूंगा, आप वहां पर जाकर उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो और अपने सीलिंग के लिए vox पैनल लगवा सकते हो। तो दोस्तों, क्या आप अपने छत के लिए vox पैनल के ऑप्शन की तरफ जाना पसंद करोगे? कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पर अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो बहुत ज्यादा ही अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और ये जो तीनों वीडियो है इनमें से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकती है।